दोस्तों कैसा आप समय हो फरान और आप देखरों फर्यास एक्षन अगर 2003 में एंडी रूबिन, निक सियर्स, क्रिस राइट और रिक माइनर अगर ये चाल लोग अपना दिमाग नहीं लगाते तो आज शायद हमें Android डिवाइस जो आज हम यूस करते हैं ये देखने को नहीं म सबसे पहला फून जो Android के साथ आया था और इसमें आपको 3.5 mm जैक का भी ऑप्शन नहीं देखने हो मिलता था अगर आपको अपना हैडफोन या हैंडफी से कनेक करना होता था तो एक बड़ा बल्की सा एडपर आता था उसके साथ अपना हैडफोन या हैंडफी कनेक कर सकत दोस्तों Android जो ओरिजनली डिजाइन हुआ था या बनाया गया था वो बनाया गया था डिजिटल केमरास के लिए लेकिन किसी वज़े से वो नहीं चला उसमें तो आइडिया है कि क्यों नहीं से स्मार्टफोन में लेकर आया जाए और वहीं से स्मार्टफोन में आज आज आ आपने सुना होगा किटके आइटिंग अगया यह सब के सब स्वीट और डेजर्ट पर आपके सकतो उनके नाम पर रखे एक तरह सब यह भी कह सकतो Android उस टाइम पर इतना ज्यादा टेखनोलोजी में आगे था कि यहां तक कि नासा ने एंड्रोइड के दो फोन यूज करे थ इतने आप आपको देखने हो मिलते होंगे लेकिन अगर मैं आपको बताऊं टोटल एपस मिलाओं गूगल प्ले स्टोर में जितने आपको तब से लेके अब तक देखने हो मिल जाएंगे तो वह 48 बिलियन से भी ज्यादा एपस है और रोज नएने एपस और डेवलप हो रह रहे हैं तो आप खुछी सोच सकते हों कि प्ले स्टोर में 48 बिलियन एपस ज्यादा है जो आप अपने फोन के लिए डाउनलोड कर सकते हो एंड्रोइड डिवाइस इतना ज्यादा पॉपलर है इतना ज्यादा सकसेस है कि अगर आप टोटल सेज लगाओ Microsoft Windows के फोन उसके आपको एंड्रोइड जादा अच्छा लगता है या एपल का iOS और आप चाहते हो मैं फ्यूचर में और ऐसे इंट्रस्टिंग टेक्नोलोजी के उपर लेके आऊ तो जरूर बताना इंस्टाग्राम के मुझे फॉलो कर सकते हो नीचे डिसकेशन में लिंक है आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा मेरा युजर नेम यहां जाके मुझे फॉलो करिए कोई भी कुछ है ना हम यहां जाके मुझे फूर सकते हैं मैं आपको तुरांत उसका रिप्लाय दोगा दोस्तों कल में लिकाओं को नई और इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए ल